मुझे नहीं लगता लोग समझते हैं कि विटिल इगो को मैनेज करना कितना आसान हो सकता है चलो कुछ ऐसे आसान टिप्स देखते हैं जो बड़ा फर्क ला सकते हैं धूप से बच कर रहना हाई, SPF वाला संस्क्रीन लगाओ और अपनी दवचा को ढखने के लिए सुरक्षात्मक कपड़े पहनो तेज केमिकल्स मत इस्तिमाल करो ऐसी स्किन प्रॉडक्ट से बचो जिनमें अल्कोहल या खुश्बू होती है क्योंकि ये आपकी दवचा को परेशान कर सकते हैं बैलंस्ट डाइट लो फल, सबजियां और साबुत अनाज आपकी पूरी दवचा को स्वस्थ रखने में मदद कर सकते हैं स्ट्रेस मत लो स्ट्रेस से विटिलिगो शुरू हो सकता है या बिगड सकता है इसलिए आराम करने के तरीके ढूंतो रोज मॉस्टराइज करो अपनी दवचा को हाइड्रेटेड रखने से ट्राइनिस को मैनेज करने और जलन को कम करने में मदद मिल सकती है खुद से इलाज मत करो कोई भी नया ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले हमेशा डर्मेटोलोजिस्ट से सलाह लो याद रखो विटिलीगो को मैनेज करना छोटे छोटे लगातार कदम उठाने के बारे में है पॉजिटिव रहो और अपना ख्याल रखो